शो एक घ्रम सर्वगुंद संपन को शुरू हुए अभी ज्यादा वक्त नहीं हुआ है लेगने शो ने शुरुआत से ही अपने जबरदस ट्राक के वज़े से अपने पैर खूब जमा लिये हैं और ओडियन्स के वीज एक खास जगे बना ली है दरसल इस सस्पेंस ट्रिलर ड्रामे में पहले ही दिन से खूब हाई बोल्टेज ड्रामा देखने को मिल रहा है ऐसे में अब फैंस ये जानने के लिए विजएन हैं कि आखिर आने वाले दिनों में शो में क्या क्या होने वाला है तो चलिए आपके सवाल का जवाब लेकर हम हाथि हैं दरसल हमारे हाथ शो से जुड़ी एक बड़ी खबर लगी है शो के अपकमिंग ट्रैक्ट में वैसे तो आपको जानवी का एक और नया रूप देखने को मिलेगा मगर इसके साथ ही साथ खबर ये भी मिल रही है कि जल्धी शो में एक बेहत दमदार एंट्री होगी जिनके आने से शो में एक नया ट्विस्ट आएगा खबरों की माने तो जल्धी शो में आक्टर करन महरा की एंट्री होने वाली है सामने आ रहे ही जानकारी के मताबिक करन इस शो में जानवी के पिता का रोल निभाते दिखेंगे अब जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि जानवी के पिता की मौत हो चुकी है और उसके जिम्मदार जानवी के ससोर पी के मितल है ऐसे में खबर यही मिली है कि अगले कुछ दिन के बाद शो में जानवी के बच्चमन की फ्लाश बैक स्टोरी दिखाई जाएगी जहां करण उनके पिता के रोल में दिखेंगे दिखाएगे जाएगा कि जानवी कैसे अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहती है जही बात शो की लेकिन अगर बात की जाए करण महरा की तो वो काफी रंबे टाइम से टीवी स्क्रीन से गायव है ऐसे में करण के फैंस के लिए एक खुश खबरी है हलाकि आपको बता दें कि करण का रोल इस शो में कितना बड़ा होगा इस पर तो फिलहाल कुछ खास नहीं कहा जा सकता लेकिन अब जब खबर ये है कि कहानी फ्लाश बैक की है तो ऐसे में आप मान सकते हैं कि उनका रोल शो में छोटा सा कैमियो हो सकता है जो शो में टाइम टाइम में हमें देखने को मिले आपको बता दें कि जब हाली में करंट से इस बारे में पुछा गया तो उन्होंने भी बताया था कि उन्हें अभी तो दिन के लिए शूट करना है करंट कहते हैं मैं इस सीरिल के फ्लाश बैक में दिखने वाला हूँ मुझे महीने में सिर्फ दो ही दिन शूट करना है और इसके लिए ये जो अरेंजमेंट किया गया है वो मुझे बेहत पसंद आया बात करेंगर शो की तो शो को दर्शों ने काफी अच्छा रिस्पॉंस दिया है तो अब देखते हैं कि करन महरा की एंट्री के बाद शो में क्या क्या जबर्दस ट्विस्ट आएंगे फिला तो कमेंट सेक्षन में आप हमें ये बताईए कि सीरिल में करन की एंट्री को लेकर आप कितने एक्साइटेड हैं झाल